Hello friend, today I am going to solve the exercise 8.3 class 7th question number 3. The population of city decreased from 25,000 to 24,500. Find the percentage decrease. तो क्वेश्चन में हमसे कह रहा है एक शहर है जिसकी पॉपुलेशन स्टार्टिंग में 25,000 थी, अब उसकी जनसंख्या कम होकर 24,500 हो गई है। तो आपको बताना है फाइंड द परसेंटेज डिक्रीज, यानी जो पॉपुलेशन में कमी आई है उसको आप परसेंटेज में बताइए। पहले तो स्टार्टिंग में शहर में हमारे पास 25,000 लोग थे, घटने के बाद हमारे पास जो लोगों की संख्या है वो हो गई है 24,500। अब हम यहाँ पर निकालेंगे कि शहर में कितने लोगों की कमी आई। स्टार्टिंग में 25,000 थे, कम होने के बाद 24,500 हो गए। मीन्स हम करेंगे initial population minus final population. तो दोनों को हमने माइनस किया, 25,000 में से 24,500 को माइनस कर दिया तो आंसर निकल के आया हमारा 500। मीन्स यहाँ पे लोगों की संख्या कितनी कम हो गई है, 500 लोगों की संख्या यहाँ पे शहर में कम हो गई है। लेकिन क्वेश्चन में हमसे पूछ रहा है कि आंसर हमको परसेंटेज में बताना है। तो परसेंटेज बताने के लिए मैंने बताया था कमी हो रही है तो हम यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, लॉस परसेंटेज का। तो, तो मैं यहाँ पे लॉस परसेंटेज के फॉर्मूले को फिर से रिपीट करता हूँ। तो loss percentage is equal to होता है लॉस अपॉन सी पी मल्टीप्लाई 100। ठीक है, तो लॉस मीन्स कमी आना कॉस्ट प्राइस से, यानी इनिशियल वाले प्राइस से हम यहाँ पे देखेंगे मल्टीप्लाई 100 करेंगे। तो, तो इसी टाइप से हम डिक्रीज परसेंटेज भी निकालेंगे। Decrease percent is equal to हो जाएगा decrease upon initial population multiply 100। ठीक है, यहाँ पे हमने डिक्रीज लिखा है, ये क्या है आईपी का मतलब इनिशियल पॉपुलेशन। अब देखो पॉपुलेशन में कितनी कमी आ रही है यहाँ पे 500 की, और इनिशियल पॉपुलेशन हमारे पास थी 25,000 मल्टीप्लाई 100। तो डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा, सिंगल जीरो से सिंगल जीरो कटेगा। अब नेक्स्ट स्टेप में हम लिखेंगे यहाँ पे 50 अपॉन 25, तो 25 की डिवाइड 50 में देंगे तो हमारा आंसर निकल के आएगा 2%, यानी 2% हमारी पॉपुलेशन यहाँ पे घट गई है। तो पॉपुलेशन यहाँ पे डिक्रीज हुई 2%। आई होप आपके समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन।